हेलो दोस्तों, जैसे कि आपने थंबनेल में देखा होगा, इस video के अंदर हम इंडिया के मशहूर Auto Rickshaw मैन्युफैक्चरर के दो इलेक्ट्रिक पैसेंजर ऑटो रिक्शाओं को कंपैरिजन करने वाले हैं। और इनमें से पहला आता है, पांच साल वेट करने के बाद फाइनली बजाज ने लॉन्च किया है Bajaj RE, और उसी को यहाँ पे ले रहे हैं। और दूसरा अपे पियाजो की तरफ से recently ओल्ड मॉडल को अपग्रेड करके रीलॉन्च किया है Ape E City fx max को। ये दोनों के बीच में हम कंपेरिजन करने वाले हैं और देखेंगे बजाज पांच साल वेट कराने के बाद क्या पावरफुल Auto Rickshaw दे रहा है अपे से ज्यादा, तो उसी के बारे में जानते हैं। जानने से पहले Shabu Wheels में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर चैनल में पहली बार आते तो चैनल को जरूर Subscribe कर लेना। video पसंद आती है तो लाइक एंड शेयर करना मत भूलिए। और दूसरे video में बजाज के साथ कौन सी Auto Rickshaw को कंपैरिजन चाहते हैं नीचे कमेंट करके जरूर बताना। तो चलिए बिना देरी करते हुए दोनों को लड़ाते हैं। तो कंपेरिजन शुरू करने से पहले एक और बात बताना चाहता हूं जो कि हमेशा करता हूं। इस video के अंदर हम दोनों के बीच में सभी स्पेसिफिकेशन कंपेरिजन नहीं करेंगे, बल्कि मेन स्पेसिफिकेशन यानी performance का कंपेरिजन करेंगे। और इसके अलावा अगर आप फुल डिटेल्स देखना चाहते हैं तो दोनों के इंडिविजुअली video बना के रख चुका हूं, जिनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में या आई कार्ड में मिल जाएगी, जाके full video देख लेना। तो चलिए शुरू करते हैं। ये दोनों electric auto rickshaw L five M category में आते हैं, यानी दोनों के अंदर भी हमें सिटिंग कैपेसिटी तीन पैसेंजर एक ड्राइवर की मिल जाती है। तो आप में से कई सारे लोग तीन से ज्यादा ही बिठाते होंगे, तो वो तो ऑफिशियल तौर पे मना है, कभी पकड़े जाएगा तो फाइन लग जाएगा, तो देख के चलाना। अगर हम स्पीड की बात की जाए तो आपे पियाजो के अंदर हमें 50 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड मिल रही है। वहीं पे बजाज के अंदर हमें 45 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड मिल रही है, लेकिन बजाज के अंदर इको मोड के अंदर 40 किलोमीटर पर आवर की स्पीड दी जा रही है। और ये स्पीड देने के लिए और Auto Rickshaw को चलाने के लिए जो मेन इंजन होता है, मोटर की अगर बात की जाए तो अपे पियाजो के अंदर जो मोटर दी हुई है उससे हमें 5.44 किलोवाट की पीक पावर मिल रही है और 29 एनएम का टोर्क मिल रहा है। वहीं पे अगर बजाज की अगर बात की जाए तो बजाज के अंदर एडवांस पीएमएस मोटर दी गई है और इस मोटर से हमें 4.5 किलोवाट की कंटिन्यूअस पावर मिल रही है और 36 एनएम का टोर्क मिल रहा है बजाज के अंदर, जो पैसेंजर Auto Rickshaw में है थोड़ा ज्यादा ही है। कंक्लूजन में बात करते हैं इसके बारे में। अगर हम इन दोनों इलेक्ट्रिक Auto Rickshaw की ग्रेडेबिलिटी देखा जाए तो अपे पियाजो के अंदर हमें 20% यानी 11 डिग्री की ग्रेडेबिलिटी दी जा रही है। वहीं पे अगर हम बजाज के अंदर देखे जाए तो हमें मैक्स ग्रेडेबिलिटी 29% यानी 16 डिग्री का ग्रेडेबिलिटी मिल रही है और कंटिन्यूअस के अंदर हमें 20% यानी 11 डिग्री की ग्रेडेबिलिटी मिल रही है। अगर हम सबसे डिमांड वाली बात रेंज की अगर बात की जाए तो Ape Piaggio E City fx max के अंदर हमें सिंगल चार्ज पे 145 किलोमीटर प्लस और माइनस 5 किलोमीटर बताया है। टिपिकल ड्राइविंग रेंज बताया है हमें कंपनी की तरफ से। टिपिकल ड्राइविंग रेंज यानी आपको अगर रोड पे चलाएंगे तो ये रेंज मिल सकती है, थोड़ा नीचे ऊपर हो सकता है, पांच किलोमीटर का डिफरेंस है। अगर हम बजाज के अंदर बात की जाए तो बजाज के अंदर तो हमें सर्टिफाइड रेंज बताया गया है सिंगल चार्ज पे 178 किलोमीटर सिंगल चार्ज पे, जान रहे हो सिंगल चार्ज पे इतना रेंज मिल रहा है आपको पैसेंजर Auto Rickshaw के अंदर, वो भी सर्टिफाइड रेंज है। इसके बारे में हम कंक्लूजन देखेंगे तो लास्ट तक बने रहना। और इस रेंज को और इस Auto Rickshaw को पावर देने के लिए फ्यूल का काम करने वाली बैटरी की अगर बात की जाए तो दोनों के अंदर भी हमें लिथियम आयन बैटरी दी गई है, लेकिन अपे पियाजो के अंदर हमें 51.2 वोल्टेज की 8 किलोवाट आवर की बैटरी मिल रही है और इस बैटरी को चार्ज करने के लिए 48 वोल्टेज की 3 किलोवाट आवर ऑफ बोर्ड चार्जर दिया जा रहा है। और इस चार्जर से अगर अपे पियाजो को चार्ज करेंगे तो तीन से चार घंटे के अंदर फुल हो जाती है। वहीं पे बजाज आरई के अंदर हम देखा जाए तो 8.9 किलोवाट आवर की बैटरी दी जा रही है और इसको चार्ज करने के लिए 16 एम्प का ऑन बोर्ड चार्जर दिया जा रहा है और इसको लगा के आपको साढ़े चार घंटे के अंदर बैटरी फुल कर सकते हैं, लेकिन तीन घंटे के अंदर 80 परसेंट बैटरी चार्ज कर सकते हैं हम। अगर हम ये ऑटो रिक्शाओं को लेने के बाद कंपनी की तरफ से सपोर्ट यानी वारंटी की अगर बात की जाए तो अपे पियाजो के अंदर हमें तीन साल या one lakh seventy five thousand kilometre पे वारंटी दी जा रही है Ape Piaggio E city F X max के अंदर। वहीं पे बजाज की अगर बात की जाए तो बजाज के अंदर भी 36 मंथ्स बताया, यानी थ्री इयर्स या 80,000 किलोमीटर पे दी जा रही है वारंटी। और इसके अलावा ये दोनों इलेक्ट्रिक ऑटो रिक्शाओं के ये परफॉर्मेंस के साथ अगर प्राइसिंग देखा जाए तो Ape Piaggio E city F X max का एक showroom price three lakh twenty six thousand से है। ये वेरी कर सकता है अलग अलग स्टेट में, अलग अलग सिटी के अंदर वेरी कर सकता है। अगर हम बजाज का देखा जाए तो बजाज का एक showroom price three lakh six thousand five hundred and fifty rupees एक शोरूम प्राइस आगरा का बताया है, ये भी वेरी कर सकता है। अभी बजाज पूरे इंडिया में लॉन्च नहीं हुआ है तो अलग अलग सिटी के अंदर अलग अलग प्राइस हो सकता है, थोड़ा बहुत वेरी कर सकता है, पूरा ज्यादा डिफरेंस तो नहीं आता है। तो ये रही इन दोनों की प्राइसिंग। इसके अलावा बाइंग ऑप्शन तो आपको पता है, शोरूम से आपके करीबी होंगे, जाके बुक कर ले सकते हैं, खरीद सकते हैं। तो दोस्तों ये था ये दोनों के बीच में टक्कर और आप देखते हैं कंक्लूजन। अगर बजाज के अगर पॉजिटिव पॉइंट्स देखा जाए तो ऑनबोर्ड चार्जर दिया जा रहा है, जो पहली बार हो रहा है। आपको Auto Rickshaw के साथ साथ ऑफ बोर्ड चार्जर मिल जाता है तो चार्जर को लेकर घूमना पड़ेगा और चार्जर के लिए एक सेपरेट प्लेस लगा के रखना पड़ेगा आपके Auto Rickshaw में, या तो घर पे रखेंगे तो घर पे भी एक वो एक झंझट ही हो जाता है, उसका झंझट यहाँ पे खत्म कर दिया है बजाज ने। बहुत ही अच्छा काम किया है, ये लेट लॉन्च किया है परवाह नहीं, मगर ये अच्छा ऑप्शन दिया है। और इसके अलावा इसके अंदर हाई टॉर्क दिया गया है। आप पियाजो से कंपैरिजन करेंगे तो आपको पता होगा यहाँ पे 29 पियाजो के अंदर मिल रहा है, लेकिन 36 यहाँ पे बजाज के अंदर दिया जा रहा है। लेकिन यहाँ पे टॉर्क ज्यादा मिल रहा है, इसी वजह से मोटर की जो पावर है वो कम मिलती है। दोनों के अंदर एक ही ज्यादा हो सकता है, या तो टॉर्क ज्यादा हो सकता है या तो पावर ज्यादा हो सकती है। ये दोनों के बीच में कभी भी कॉम्प्रोमाइज करना पड़ता है। अगर टॉर्क हमें ज्यादा चाहिए पावर कम मिलेगी, और पर पावर कम मिलेगी पावर ज्यादा मिलेगी तो टॉर्क कम मिलेगी। लेकिन यहाँ पे बजाज ने एक अच्छा पॉइंट पकड़ा है, टॉर्क ज्यादा हमें Auto Rickshaw में चाहिए। मैं पहले भी कुछ Videos में आपको समझाया था, तो वो काम यहाँ पे करके बताया है बजाज ने, क्योंकि हम ज्यादा लोड डालते हैं, ज्यादा वो तो आप समझ जाते हैं, उसके बारे में समझाने की जरूरत नहीं है। इसके अलावा यहाँ पे बजाज के अंदर बड़ी बैटरी दी जा रही है, यानी 8.9 किलोवाट आवर की बैटरी दी जा रही है, तो यहाँ पे A R I certified range तो बताया गया है बजाज की तरफ, लेकिन आपे पियाजो के हिसाब से तो बैटरी बड़ी है, बैटरी बड़ी है यानी थोड़ा ज्यादा ही रेंज मिल सकता है हमें। और इसके अलावा प्राइसिंग के मामले में भी आपे पियाजो से आपको लगभग बीस हजार का फर्क देखने को मिलता है बजाज आरई के अंदर, यानी कम प्राइस पे आपको बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस बजाज ने यहाँ पे दे रहा है, तो उसके लिए तो लाइक बनता है दोस्तों, वीडियो को जल्दी लाइक कर लेना। हाँ, सब कुछ पॉजिटिव पॉइंट्स ही नहीं है, यहाँ पे नेगेटिव भी है। बजाज ने वारंटी के अंदर किलोमीटर कम किए हैं, यहाँ पे एटी थाउजेंड किलोमीटर का वारंटी दिए रहे हैं। देखो भाई, बजाज के तो हमें पॉजिटिव पॉइंट तो देख लिए, लेकिन यहाँ पे पियाजो में भी देख लेते हैं। इसके अंदर टॉप स्पीड आपको ज्यादा मिल रही है, फिफ्टी किलोमीटर पर आवर की स्पीड भी दी जा रही है। इसके अलावा यहाँ पे नेगेटिव पॉइंट जो है वो आपे पियाजो के अंदर ऑफ बोर्ड चार्जर दिया जा रहा है यार, जो कि उसके काफी सारे डिसएडवांटेजेस है, तो वो यहाँ पे झेलना पड़ेगा आपे पियाजो के अंदर। इसके साथ साथ आपे पियाजो के अंदर टिपिकल ड्राइविंग रेंज बताया गया है, ए आर आई सर्टिफाइड नहीं, जो मिलता है वही यहाँ पे आपे पियाजो के अंदर बताया गया है। वैसे आपके पास आपे पियाजो है तो आप कमेंट करके बता देना आपको रियल ड्राइविंग रेंज कितना मिल रहा है, ताकि मैं पिन कर दूं, सबको पता चल जाएगा। और यहाँ पे रेंज कम मिल रही है, इसका सबसे बड़ा रीजन बैटरी कम दी जा रही है। तो बैटरी कम दी जा रही है तो आपको पॉजिटिव पॉइंट ये है कि आपको टाइमिंग भी, चार्जिंग टाइमिंग भी कम होने वाला है एज कंपेयर टू बजाज। और इसके साथ साथ इसके अंदर आपको मोटर पावर ज्यादा मिल रही है, तो आपको टोर के अंदर तो कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा, जैसे आपने पहले बता दिया हूं मैं आपको। और इन सभी के साथ साथ यहाँ पे प्राइस ज्यादा है यार, आपे पियाजो के Auto Rickshaw के अंदर बीस हजार ज्यादा देना पड़ेगा। एक शोरूम प्राइस है, आपको इसके अंदर वेरी कर सकता है आपके स्टेट के अंदर या आपके सिटी के अंदर, तो यहाँ पे प्राइसिंग के अंदर थोड़ा बहुत तो ज्यादा देना पड़ता है आपे पियाजो को। वैसे बता दूं, आपे पियाजो की तरफ से ये लेटेस्ट लॉन्च हुआ Auto Rickshaw है पैसेंजर सेगमेंट में, तो इसके अंदर कुछ चेंजेस करना चाहिए था। आप अगर पुराने आपे पियाजो ई और ये नए वाले Ape Piaggio E City F X Max के बीच में कंपैरिजन नहीं देखें तो वो वाली वीडियो जरूर देख लेना। ज्यादा चेंजेस नहीं देखने को मिलते हैं, सिर्फ प्राइसिंग वगैरह थोड़ा परफॉर्मेंस चेंजेस देखने को मिलते हैं, वो वाली वीडियो कंपलसरी देख लेना अगर आप आपे पियाजो को लेने के इरादे में हो तो। इसके अलावा जैसे कि मैं पहले बताया हूं, ज्यादा किलोमीटर पे वारंटी मिल रही है, तीन साल के साथ साथ one lakh seventy five thousand kilometre पे यहाँ पे वारंटी मिल रही है, जो कि बजाज के अंदर एटी थाउजेंड किलोमीटर पे ही मिल रहा है, तो वो भी बहुत ही अच्छी बात है आपे पियाजो की तरफ से। इन सभी के अलावा ये दोनों Electric Auto Rickshaw के अंदर कॉमन चीज दिए हैं जो कि हर एक Auto Rickshaw में देना चाहिए और जरूरत भी पड़ती है। पहला हिल होल्ड असिस्ट दिया गया है और दूसरा आईओटी कनेक्टिविटी दिया गया है, जिससे हमारे मोबाइल के अंदर ही हम सब कुछ देख सकते हैं, चार्जिंग और performance, battery heating, battery charging और चार्जिंग स्टेशंस के लोकेशन सब कुछ देख सकते हैं। तो ये दोनों फीचर भी इस दोनों Electric Auto Rickshaw के अंदर मिलता है। तो दोस्तों ये था ये दोनों के बीच में कंपैरिजन और कंक्लूजन। मेरे ओपिनियन में पांच साल वेट कराने के बाद बजाज ने थोड़ा बहुत अच्छा ही परफॉर्मेंस दिया है और अच्छे प्राइस रेंज के अंदर दिया है। वैसे इन दोनों में से आपकी कौन सी फेवरेट Electric Auto Rickshaw है नीचे कमेंट करके जरूर बताना दोस्तों। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी, और पसंद आए तो लाइक एंड शेयर करना मत भूलिए। और अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किए तो क्या कर रहे हो यार। Electric Three wheelers के बारे में आप Videos तो देख रहे हो ना, तो चैनल एक लोता ऐसा चैनल है जिसके ऊपर सिर्फ इलेक्ट्रिक ऑटो रिक्शाओं के बारे में ही बात चलती है। तो चैनल को जरूर Subscribe करके रखना और किसी इलेक्ट्रिक Auto Rickshaw की Videos आप देखना चाहते हैं तो नीचे कमेंट करके बता सकते हैं, जो कि पहले से हमारे चैनल पे पड़े होंगे बहुत सारे, लेकिन फिर भी आपको नई Auto Rickshaw के बारे में जानते हैं तो उसके बारे में भी कमेंट करके बताना, उसके ऊपर भी वीडियो लेके आएंगे। तो मिलते हैं एक और इलेक्ट्रिक Auto Rickshaw के वीडियो में। Until then bye bye and see you soon.